Namashkar dosto, electrical technician चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम इस video के माध्यम से ये सीखेंगे कि हम अपने घर में polarity tester कैसे बनाएंगे। तो इसका बहुत ही सरल तरीका है, बहुत ही आसानी से हम मात्र 10 से 15 रुपए खर्च करके polarity tester बना सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि polarity tester जो होता है वो होता क्या है। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये हमारे पास एक बल्ब है जिसका कनेक्शन बैटरी से होते हुए आ रहा है। मतलब बैटरी से जो वायर निकलता है, दो वायर आते हैं, एक पॉजिटिव होता है और दूसरा नेगेटिव होता है, और उसका कनेक्शन हम किसी भी बल्ब में करते हैं तो वो हमारा बल्ब क्या ग्लो करने लगता है, जलने लगता है। तो दोस्तों, इस circuit से हमको ये पता करना है कि इन दोनों वायर में से, ये पहला वायर और ये दूसरा वायर, इन दोनों वायर में से हमारा कौन सा पॉजिटिव है और कौन सा नेगेटिव है। तो इसको चेक करने के लिए हम हमारे polarity tester का यूज़ कर सकते हैं और उसके माध्यम से चेक कर सकते हैं। जनरली क्या होता है कि इसके लिए आपको मल्टीमीटर की ज़रूरत होती है, बट यदि आपके घर में मल्टीमीटर नहीं है तो आप ये सिंपल छोटी सी मेथड जो है, जो कि बहुत ही आसान है, इसका यूज़ करके आप polarity tester बना सकते हैं और उससे जो है आप अपने पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल का पता लगा सकते हैं। तो दोस्तों, polarity tester बनाने के लिए हमको क्या ज़रूरत होती है, दो प्रॉप ले लीजिए, एक रेड प्रॉप यूज़ करेंगे और दूसरा ब्लैक प्रॉप यूज़ करेंगे। उसके बाद हमको एक रेड कलर का एलईडी बल्ब लेना पड़ेगा और एक ग्रीन कलर का एलईडी बल्ब लेना पड़ेगा। दूसरा तो आप ब्लैक ले सकते हैं, बट ब्लैक एलईडी अवेलेबल नहीं होता है, तो उसकी जगह पे आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे ग्रीन यूज़ किया है, आप येलो भी यूज़ कर लीजिए, ब्लू यूज़ कर सकते हैं। और एक हमको चाहिए होता है 10 किलो ओम का रजिस्टर। अब दोस्तों, इसका कनेक्शन कैसे करते हैं तो चलिए देख लेते हैं। बहुत ही आसान है, एकदम आसान तरीके से मैं बताऊंगा, आपको एक बार में समझ में आ जाएगा। इस एलईडी का जो पॉजिटिव है, जिसको हम एनोड बोलते हैं, पॉजिटिव टर्मिनल है, उसको दूसरे एलईडी के नेगेटिव टर्मिनल मतलब कैथोड बोलते हैं उसको, उससे हम कनेक्ट कर देते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है कि दूसरा दूसरे एलईडी का जो पॉजिटिव टर्मिनल है मतलब एनोड, उसको इस वाले रेड वाली एलईडी के नेगेटिव टर्मिनल मतलब कैथोड से हम शॉर्ट कर देंगे। ये दोनों टर्मिनल को आपस में हमने शॉर्ट कर दिया। इसके बाद आपको एक पॉइंट को यहाँ से रजिस्टर के साथ में शॉर्ट करना है।
रजिस्टर के साथ में शॉर्ट कर दिया। उसके बाद क्या करना है आपको कि रजिस्टर का जो दूसरा सिरा है, दूसरा टर्मिनल, उसको सीधे एक प्रॉप से कनेक्ट कर देंगे। और फिर क्या करना है आपको, यहाँ से ये जो रेड प्रॉप आपको दिख रही है, रेड प्रॉप से दूसरे टर्मिनल को उसी प्रकार से शॉर्ट कर देना है आपको। ये तो आपका बन गया polarity tester. अब इसका मतलब इसको चेक कैसे करेंगे हम, है ना। तो उसके लिए क्या करना है, आपके घर पे ये बैटरी तो जैसे होती है, बैटरी में आप देखेंगे कि दो पॉइंट होते हैं। एक पहला जो पॉइंट होता है नेगेटिव का होता है और दूसरा पॉइंट होता है पॉजिटिव का। अभी आपको करना क्या है कि आपके जो आपने जो प्रॉप बनाया है, जो टेस्टर बनाया है polarity tester, उनके दोनों पॉइंट को एक एक सिरे पे बैटरी के एक एक पॉइंट पे रखेंगे। मतलब एक को पॉजिटिव के साथ कनेक्ट करेंगे और दूसरे को नेगेटिव से कनेक्ट करेंगे। और हम ये देखते हैं कि हमारा जो रेड वाला एलईडी है वो ग्लो कर रही है। तो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि आपका ये जो रेड वा, रेड वाला प्रॉप है ये पॉजिटिव पे कनेक्ट हुआ और ब्लैक वाला नेगेटिव पे कनेक्ट हुआ। इसके बाद क्या करना है आपको, आप सेम इसका डायरेक्शन चेंज कर दीजिए, मतलब अपोजिट कर दीजिए, एक दूसरे का कनेक्शन इंटरचेंज कर दीजिए। ऐसे आपको क्या करना है, अभी आपने रेड वाली प्रॉप को यहाँ पे कनेक्ट किया था तो यहाँ से उठा के हमने इसको यहाँ पे कनेक्ट किया और ब्लैक वाला जो यहाँ पे था उसको हमने इस पॉइंट पे कनेक्ट कर दिया। अब हमने क्या देखा कि हमारा जो दूसरी एलईडी हमने यूज़ किया था ये वाली जलने लगी। तो इसका मतलब ये है कि जो हमारा रेड प्रॉप है वो नेगेटिव टर्मिनल पे यूज़ कर रहे हैं और जो ब्लैक प्रॉप है वो पॉजिटिव टर्मिनल पे कनेक्ट है। तो दोस्तों अभी जैसे कि आप हम देख रहे हैं कि ये हमारे पास एक बल्ब है और बल्ब में कनेक्शन आया हुआ है। अभी आपको पता लगाना है कि आप इनमें से कौन सा पॉजिटिव है और कौन सा नेगेटिव वायर है। तो बहुत ही सिंपल है, जैसा कि मैंने बताया अभी आपको करना क्या है कि आपको दोनों दोनों वायर के एक एक टर्मिनल पे अपने प्रॉप को कनेक्ट करना है। जैसे कि यहाँ पे मैंने रेड वाला प्रॉप कनेक्ट कर दिया और यहाँ पे ब्लैक वाला प्रॉप कनेक्ट कर दिया और क्या मिला कि जो हमारी एलईडी रेड वाली एलईडी है वो ग्लो कर रही है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो जिस जो हमने ये रेड प्रॉप जहाँ पे टर्मिनेट किया है ये हमारा पॉजिटिव वायर है और जहाँ पे हमने ब्लैक प्रॉप को कनेक्ट किया है ये हमारा नेगेटिव वायर है। उसके बाद अभी हमने इंटरचेंज कर दिया, दोनों को आपस में चेंज कर दिया। तो चेंज करने पे क्या हुआ कि हमारी ग्रीन वाली एलईडी जलने लगी। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमने रेड रेड प्रोब यूज़ किया था वो रेड वाला नेगेटिव टर्मिनल पे यूज़ हो रहा है और ब्लैक वाला पॉजिटिव टर्मिनल पे यूज़ हो रहा है। दोस्तों आई होप कि आपको ये video पसंद आया होगा, और यदि आप चाहते हैं कि मैं इलेक्ट्रॉनिक circuit में ऐसे ही आपको ईजिली तरीके से video बनाता रहूं आपके लिए, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जा कर के ज़रूर बताएं, और ये video आपको कैसी लगी ये भी ज़रूर बताएं। और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।